हाय फ्रेंड्स, मैं BOBBY NANIWAL एक बार फिर हाजिर हूं आपके अपने चैनल LOCAL TRAVELER पर, जहां मैं आज आपको लेके चलूंगा KURUKSHETRA की बहुत फेमस और ऐतिहासिक जगह जिसका नाम है SHEIKH CHELLI KA MAKBARA. यह मकबरा बहुत फेमस और बहुत ऐतिहासिक है। यह एक सूफी संत का मकबरा है जिसको SHEIKH CHELLI कहा जाता था। तो चलिए फ्रेंड, चलते हैं फिर एक नई जगह पर और एक नई वीडियो पर।
यह सुंदर मकबरा एवं इससे जुड़ा मदरसा सूफी संत अब्दुल रहीम उर्फ अब्दुल करीम से संबंधित है, जिन्हें SHEIKH CHELLI के नाम से जाना जाता है। ऐसा माना जाता है कि ये MOUGAL शहजादे दारा शिकोह 1650 ईस्वी के धार्मिक गुरु थे। अष्टभुजी चबूतरे पर निर्मित यह मकबरा हल्के पीले बलुए पत्थर से निर्मित है, जिसके प्रवेश दक्षिण की ओर से है। इसका नाशपातीनुमा गुंबद सफ़ेद संगमरमर से आच्छादित है। मकबरे के प्रत्येक ओर प्रवेश द्वार की भांति मेहराब बने हैं, जो कि संगमरमर निर्मित जालियों से सुसज्जित है। छत के चारों दिशाओं में बाहर की ओर छतरियां बनी हैं, जिनके गुंबद पर हरे, नीले, पीले एवं जामुनी रंग की चमकदार टाइल से निर्मित विभिन्न प्रकार की आकृतियां देखी जा सकती हैं। संत की समाधि अष्टभुजी कक्ष के मध्य निर्मित है, जबकि वास्तविक कब्र उसके ठीक नीचे के कक्ष में बनी है, जिसका प्रवेश द्वार मदरसे के एक संकरे गलियारे से होकर जाता है। छत के पश्चिमी भाग में बलुआ पत्थर से निर्मित एक अन्य मकबरा है, जिसका बेलनाकार गुंबद सफ़ेद संगमरमर से आच्छादित है। इसे संत की पत्नी से संबंधित किया जाता है। भूसतह में मदरसे के प्रत्येक ओर 9 मेहराब बने हैं तथा दालान के मध्य एक वर्गाकार जलाशय निर्मित है। मदरसे के बाहरी ओर दक्षिण पश्चिम किनारे पर लाल बलुआ पत्थर से निर्मित PATHER MASJID है, जिसकी छत 4 अलंकृत स्तंभों तथा 6 अर्धस्तंभों पर आच्छादित है। वास्तुशिल्पीय विशेषताओं के आधार पर इस PATHER MASJID को पूर्व तुगलक काल से संबंधित किया जाता है। ऐतिहासिक एवं पुरातात्विक दृष्टि से महत्वपूर्ण यह स्मारक भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय महत्व का संरक्षित स्मारक घोषित किया गया है।
सो फ्रेंड्स, I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में दिए हुए बेल आइकन को भी जरूर दबाएं ताकि मेरा हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहे। तो फ्रेंड, मैं आपको फिर मिलूंगा फिर एक नई जगह के साथ और एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए फ्रेंड, बाय बाय।